नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों आप सभी का स्वागत है दोस्तों मेरा नाम है नवीन और आप सभी के लिए बड़ी कुछ कवरी है तो कि पोस्ट ओफिस के डिपार्टमेंट से बंपर भटी का नोटिफिकेशन ओफिशली चारी हो चुका है जी हां दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं डिपार्टमेंट और पोस्ट की लेटेस सीकुर्मेंट के बारे में जो कि इस साल 2023 की एक और बंपर भड़ती है दोस्तों इस जो वेकेंशी नेका लिगई है दोस्तों इसकी आविदन जो हैं शुरू हो चुके हैं online आपसे आविदन बागए जा रहे हैं अगर अभी तक आपने apply नहीं किया है तो 3 माई, भीके 3 माई 2023 इसकी लाज जेट है 3 माई से पहले आपको apply करना है apply करने से पहले वीडियो को complete जरूर दिएगा कि हम आपको इस भर्ती की पूरी जानकाई देंगे, वो भी step by step, क्योंकि दोस्तों यहां पर जो vacancy निकाली गई है, आप जिसते हैं कौन-कौन सी post पर vacancy है, तो सबसे पहले आपको post के बारे में भी जानकाई देते हैं, जो vacancy है, inspector की post पर है, postal assistant की vacancy है और shorting assistant की post पर vacancy निका करने हैं, सारी जानकारी आज के इस वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को लागता एक जरू दिरीगा, और आगे बने से पहले वीडियो को लाइक कीजेगा, दोस्तों में ज़्यादा से यदा शेयर कीजेगा, ताकि उन्हें भी जानकारी हो, रोजना चीपर का नहीं भरत आपसेट और रोजना विजिट करते रहें, यहां पर आपको सबसे पहले सरकारी नोगरी की जानकारी दी जाती है, चाहे वो किसी भी सरकारी डिपार्टमेंट से हो, आप यहां से आकर के लेटेस जोब पर आप आएंगे, तो आपको नई भरतियों की जानकारी में जाएग चली आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की लेटेस रिकुर्मेंट के बारे में, जो कि आप जिसकते हैं, डिपार्टमेंट और पोस्ट की तरफ से नई भरती है, दोस्तो इस भरती का नोटिफिकिशन जो है, ओफिशली जारी हो चुका है, नोटिफिकिशन रिलीज हो इस पेक्टर की पोस्ट पर, पोस्टल असिस्टेंट की पोस्ट पर और शौटिंग असिस्टेंट की पोस्ट पर, वहीं दोस्तों इसकी आवेदिन जो हैं, आपसे online बाई जा रहे हैं, जो कि already start चुके हैं, 7500 से अधिक पोस्ट पर ये भरती निकाली गई है, इसके लिए All इस लिमिट की बात की जाये, तो कम से कम 18 साल है, और 32 साल तक एक इंडिकेट्स अप्लाए कर सकते हैं, इसका रिलेक्शिन भी है, अगर आप रिजर्फ इंडिकेट्स है, तो आप ये बेनिपिट भी ला सकते हैं, बात की जाये अप्लिकेशन फीज की तो जन्रल OBC के लिए सो रुपे का चार्जर्स है, बाकि SCS की के लिए कोई भी चार्जर्स नहीं है, पेमेट्स सिर्फ आपको ओनलाइन करना होगा अधर के इंडिकेट्स को, ठीके, क्वालिफिकेशन की बात की जाये, तो यहां अपर जहां दीजेगा के वो ग्रेजुट पास के इंडिकेट्स तो तीन मही से पहले आपको अपलाइ करना है, और आपका जो एक्जाम होगा, 14 जुलाइ से लेकरके 27 जुलाइ तक होगा, एंडिकेट्स कार आप जल्द ही डाउनलोड कर पाएंगे, ठीके, यहां से दोस्तों आप अपलाइ कर सकते हैं, और यहां से जो है आप नोटिफिक जाली किया गया है, यहां पर आप चेक आउट करेंगे, तो आप सकते हैं, Department of Post, Ministry of Communication की तरफ से वेकेंसी है, जो कि Group C की वेकेंसी है, Post Assistant और Shorting Assistant की पोस्ट पर, ठीके, वहीं दोस्तों आप और भी वेकेंसी को सर्च कर सकते हैं, चेक आउट कर सकते हैं, यहां पर, DTS में आप अप्लाइ कीजेगा, यह जो वेकेंसी है, SSC की CGL की भड़ती है, इस साल 2023 की, ठीक है, तो Department of Post की तरफ से वेकेंसी है, और अलग-अलग दिपार्मेंसी है, पुरी की पुरी लिस्त आप चेक आउट कर सकते हैं, कि कब से कब तक आपके आविदन चलेंगे, एक्जाम कब तो चैनल पर विजिट कीजेगा, उससे चेक आउट जरु कीजेगा, पिर भी कुछ डाउट से तो कमेंट कीजेगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, थेंक यू सो मच, जैहीन, चे भारत